मुरादाबाद में नेशनल हाईवे पर एक ऑल्टो कार में डीसीएम ने टक्कर मार दी। भिड़ंत इतनी जबरदस्त थी कि कार के परखच्चे उड्डी डीएच गए। हादसे में कार चला रहे युवक और समेत आगे बैठी महिला की मौत हो गई। कार की पिछली सीट पर बैठी दो महिलाएं भी गंभीर रूप से घायल हुई हैं। गाड़ी की चपेट में आने से एक साइकिल सवार भी घायल हो गया। एक्सीडेंट के बाद डीसीएम चालक गाड़ी वहीं छोड़कर मौके से भाग निकला। पुलिस ने तुरंत एम्बुलेंस की मदद से घायलों को अस्पताल भिजवाया। एक्सीडेंट इतना खतरनाक था कि डेड बॉडी निकालने के लिए कार को गैस कटर की मदद से कटना पड़ा। पुलिस का कहना है कि हादसे में जान गंवाने वाला रोहताश उर्फ राहुल 27 साल पुत्र मनोहर सिंह रामपुर जिले के टांडा थाना क्षेत्र के मुकुटपुरा गांव का रहने वाला था। वह अपनी पत्नी मोनिका 26 साल और बहन सरिता 24 साल के साथ किसी शादी समारोह में शामिल होने जा रहा था। साथ में राहुल की साली मीनाक्षी भी थी। मुरादाबाद के मूंडा पांडे थाना क्षेत्र के दिल्ली लखनऊ हाईवे के जीरो पॉइंट चौराहे पर दूसरी तरफ से तेज गति से आ रही डीसीएम ने राहुल की कार में टक्कर मार दी। हादसे में कार चला रहे राहुल और आगे उसके साथ बैठी उसकी साली मीनाक्षी की भी मौके पर ही मौत हो गई, जबकि पीछे बैठी राहुल की बहन सरी। हादसे में कार चला रहे राहुल और आगे उसके साथ बैठी उसकी साली मीनाक्षी की भी मौके पर ही मौत हो गई, जबकि पीछे बैठी राहुल की बहन सरिता और उसकी पत्नी मोनिका घायल हो गईं। हादसे की सूचना पाकर परिजन घटनास्थल पर पहुंच गए। एक्सीडेंट की वजह से हाईवे पर लंबा जाम लग गया। फिलहाल पुलिस ने डीसीएम को कब्जे में ले लिया है। मृतकों के शव पोस्टमार्टम को भिजवाए गए हैं। Bureau report.